नमस्कार मैं हूँ सरदार सिम्रंजीत सिंग बिहारी न्यूज से लोगसभाचुनाओं में लालू प्रसाद यादो जेल से बाहर होते तो क्या होता? जी हाँ, संपन्ध हुए लोगसभाचुनाओं में लालू प्रसाद यादो की पार्टी आर जेडी शून ने पर सिमट गई राश्टे जनतादल के स्थापना 1997 में समाजिक न्याय और धर्म निर्पेक्स्ता के विचारों को लेकर हुई थी तब से लेकर आस्तक इस पार्टी ने उतार चड़ाओं के कई दौर देखे लेकिन पहली बार राजत को इस तरीके के चुनाओ परिणामों का सामना करना पड़ा है अलग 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 समिक्षत इस चुनाव परिणाम के अलग अलग तरीके से विस्लेशन कर रहे हैं लेकिन इस बात से कोई इनकार नहीं कर सकता कि लालू प्रसाद यादव अगर जेल से बाहर होते तो परिणाम कुछ और ही होता बिहार विधान सभा में नेता प्रतिपक्ष और लालू प्रसाद यादव के पुर्ण देजस्वी यादव वैसे तो राजनिती में बहुत तेजी से आगे बढ़ रहे हैं बड़ उनके पिता और उनकी राजनिती में बहुत फर्क है अभी तो जिस्वी यादव को राजनिती के दाउं पेच और छल कपट बहुत सीखने है क्योंकि राजनिती जैसे दिखती है वैसी होती नहीं राजनिती की राह बहुत पत्रीली होती है इसमें कोई शक नहीं कि लालू पर साथ यादव अगर बाहर होते तो महागटबंधन के दलों में जिस तरीके से सीटों का बंदरबाठ हुआ वो नहीं होता बहार में जिस राजनितिक दल के पास एक भी विधायक नहीं उसे लोकसभा की पांच सीटे तो किसी को तीन सीटे मिल गई कुछ लोगों को तो इस तरीके से मनमानी करने की छूट मिल गई कि खुद तो कॉंग्रस की और से राज्य सभा के सांसद है और बेटे को पेंदर कुश्वा की पार्टी से टिकट दिला दिया मुकेश शहनी जैसे नेताओं को जिनका अभी राज्यतिक अनुप शून है उन्हें भी लोकसभा की तीन सीटे दे दी गई जीतन नाम मांजी को भी तीन सीटे मिल गई अकेले तेजस्वी यादो पर इन सबने खूब दबाव बनाया और सीटों की लूट पाट क्योंकि उनके पिता अनुप अस्थित थे अगर लालू प्रसाद यादो जेल से बाहर होते हैं तो इन में से किसी भी नेता की हिम्मत नहीं थी कि वो इस तरीके से सीटों की छीना जब्टी कर लेते लालू प्रसाद यादो को आज भी बिहार में मास लीडर माना जाता है लालू की वोट अपिल तेजस्वी यादों से कहीं ज्यादा है इसमें संदेह की गुंजाइश नहीं कि लालू और राज़त का समर्ण तेजस्वी यादों में अभी सहीं अपने भविष्य का नेता देखता है लेकिन यह भी उतना ही बड़ा सच है कि अभी तेजस्वी यादों को अपने पिता लालू की तरह बनने में काफी समय लगेगा उन्हें अपने पिता की तरह तपना होगा तब वो अपने पिता की तरह निखर कर बिहार की राजिती में चमकेंगे अगर आपको हमारे यह वीडियो पसंद आया हो तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें हमारे इस वीडियो को शेयर करें अगर आप हमारे यह वीडियो हमारे फेस्बुक पेज पर देख रहे हो तो हमारे फेस्बुक पेज को लाइक करें वीडियो को शेर करें धन्यवाद